नमस्कार दोस्तों, सिंपल Audiobook चैनल की आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं The Secret. यह एक ऐसी सेल्फ हेल्प बुक है जिसे पढ़कर दुनिया भर के लोगों ने अपने अंदर अविश्वसनीय बदलाव महसूस किए हैं। मैं हूं आपके साथ अभिषेक और चलिए शुरू करते हैं। Prastavna. बेहद अशांत और परेशान जीवन के समय में Rhonda Byrne ने सदियों पुराने रहस्य की महान शक्ति की खोज की। यह रहस्य विशेष रूप से आकर्षण के नियम पर आधारित है, जहां हम चुंबक की तरह होते हैं और हम बिना किसी अपवाद के हर उस चीज को आकर्षित करते हैं जो हम सोचते और मानते हैं। ओपरा विनफ्रे के लिए जाने जाने वाला The Secret हमें अंतर्दृष्टि देता है और हमें विविध अनुभव दिखाता है कि हमारा परिवर्तन कितना महान है। जब हमें विश्वास हो जाता है कि हम अपने भाग्य के मालिक हैं और हम सब कुछ हासिल कर सकते हैं, पैसा, स्वास्थ्य, प्यार, केवल हमारे दिमाग की मदद से। क्या आपने कभी यह सोचा है कि आपके शब्द और विचार सीधे आपके जीवन की घटनाओं को कितना प्रभावित करते हैं? क्या आपने इस बात पर भी गौर किया है कि आप ही अपनी राह खुद तय करते हैं? यदि नहीं तो इस बुक The Secret में हमें यही सीखने को मिलेगा। अच्छाई को आकर्षित करने की शक्ति। दुनिया में दो प्रकार के लोग हैं, वे जो जानते हैं कि उन्हें क्या चाहिए और वे जो जानते हैं कि उन्हें क्या नहीं चाहिए। ब्रह्मांड की कल्पना एक महान संचरण टावर के रूप में करें। यह भी कल्पना कीजिए कि आपके विचारों की एक आवृत्ति है जिसे हम ट्रांसमिशन टावर के अनुरूप होना चाहिए। एक बार ट्यून किए जाने के बाद ये विचार सीधे टावर ब्रह्मांड को भेजे जाते हैं और घटनाओं के रूप में आपके पास वापस आ जाते हैं। आकर्षण का नियम स्पष्ट है, आप जो सोचते हैं उसे आकर्षित करते हैं, चाहे आपके विचार सकारात्मक हों या नकारात्मक। यदि आप शिकायत करते हैं और लगातार शिकायत करते हैं तो आकर्षण का नियम आपके ओर भी अधिक शिकायत करने का कारण देगा।
आपको सोच के एक नए तरीके पर ध्यान केंद्रित करना और उसका उद्घाटन करना होगा, जहां आप जो नहीं चाहते हैं वह पीछे रह जाता है और केवल वही जो आप अपने लिए चाहते हैं वह वंचित और कल्पना है। अतः यह सोचने के स्थान पर कि मैं मैं आज देर नहीं करना चाहता, यह सोचना चाहिए कि मैं आज समय पर पहुंच जाऊंगा, ताकि इस प्रकार आपको वह मिल जाए जो आप चाहते हैं। अपनी भावनाओं के साथ अपने विचारों को नियंत्रित करें। आपकी भावनाएं आपके विचारों के प्राथमिक चालक हैं। बुरा महसूस करना और अच्छी चीज़ों के बारे में सोचना असंभव है और इसके विपरीत अपने आप से अक्सर यह पूछने की कोशिश करें, मैं कैसा महसूस कर रहा हूँ, अपनी भावनाओं के बारे में अधिक जागरूक बनने के लिए। यदि आप अच्छा महसूस कर रहे हैं तो ऐसा इसलिए है क्योंकि आपके पास ऐसे विचार हैं जो आपको अच्छा महसूस करा रहे हैं। आपके विचार आपकी आवृत्ति को निर्धारित करते हैं और आपकी भावनाएं ही आपको दिखाती हैं कि आप कितनी बार अच्छा महसूस कर रहे हैं। जब आप बुरा महसूस करते हैं और इसे बदलने के लिए कुछ नहीं करते हैं तो ऐसा लगता है जैसे आप ब्रह्मांड से कह रहे हैं कि वह आपके लिए और भी अधिक परिस्थितियां लाए जो स्थिति को और खराब कर दे। जब आप अच्छा महसूस करते हैं तो आप शक्तिशाली रूप से अच्छी चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं। पूछने और विश्वास करने का महत्व आकर्षित करने के लिए पहला कदम पूछना है। ब्रह्मांड को बताएं कि आप क्या चाहते हैं और यह आपके विचारों पर प्रतिक्रिया करेगा, लेकिन इसमें कोई संदेह नहीं होना चाहिए क्योंकि आपको यह सुनिश्चित होना चाहिए कि आप क्या चाहते हैं। यदि आप भ्रमित हैं तो। अगर आप भ्रमित करने वाली आवृत्तियों का उत्सर्जन करेंगे और केवल भ्रमित करने वाले परिणाम प्राप्त करेंगे।
मांगना एक आदत बन जानी चाहिए, क्योंकि जितना अधिक आप मांगेंगे, उतना ही अधिक आपको प्राप्त होगा। हालाँकि एक से अधिक बार ऑर्डर देना जरूरी नहीं है। जब आप सुनिश्चित हैं कि आप क्या चाहते हैं तो आप पहले ही पूछ चुके हैं। साथ ही यह विश्वास करना अत्यंत महत्वपूर्ण है कि आपका अनुरोध पूरा हो जाएगा। एक कैटलॉग में खरीदारी करने की कल्पना करें। रहस्य अपना ऑर्डर देने के बाद यह स्वाभाविक है कि आप आराम करें और इसके आने का इंतजार करें, बिना किसी संदेह के कि यह आ जाएगा। इस तरह आपको ब्रह्मांड से किए गए अनुरोध के साथ करना चाहिए। अपनी इच्छा की पूर्ति में पूरी तरह से और बिना शर्त विश्वास करें। कल्पना करें कि आपका अनुरोध पूरा हो रहा है। जिस क्षण आप कुछ मांगते हैं जो आपको लगता है कि आपके पास पहले से ही अदृश्य रूप में है, ब्रह्मांड इसे दृश्यमान बनाने के लिए सब कुछ करेगा। यह अत्यावश्यक है, जब आप मांगें तो आप स्थितियों में स्वयं की कल्पना करें और अपने अनुरोध को केवल एक इच्छा के रूप में नहीं, बल्कि एक उपलब्धि के रूप में सोचें। जैसे जैसे आप इसे ध्यान में रखेंगे, आपको विश्वास होने लगेगा कि आपने इसे प्राप्त कर लिया है और चीज़ें और भी तेज़ी से आगे बढ़ेंगी। एक बार पूछें, विश्वास करें कि आपने इसे प्राप्त कर लिया है और इसे प्राप्त करने के लिए आपको केवल अच्छा महसूस करना है। अच्छा महसूस करके आप ग्रहण करने की आवृत्ति में प्रवेश करते हैं और सभी अच्छी चीज़ें आपके पास आएंगी। व्यायाम करें और आभारी रहें। प्रोफेसर नेविल गोडार्ड ने 1954 में आकर्षण के नियम के लिए एक प्रारंभिक अभ्यास सिखाया। इस अभ्यास में प्रत्येक दिन के अंत में सोने से पहले अवधि की घटनाओं के बारे में सोचना शामिल है। यदि कोई घटना आपकी अपेक्षा के अनुरूप सकारात्मक नहीं रही है तो उसे अपने मन में इस तरह से दोहराएं जो आपको प्रसन्न करे। इन घटनाओं को अपने दिमाग में एक तरीके से फिर से बनाना।
आप उस दिन से अपनी आवृत्ति को साफ कर रहे होंगे और अगले दिन के लिए एक नया जारी कर रहे होंगे। फिर से अपने भविष्य के लिए नई छवियां बनाना। इसलिए हर सुबह उठकर और आपके पास जो है उसके लिए धन्यवाद देने से आपके पास जो है उसके बारे में आप अलग महसूस करने लगते हैं और बहुत अधिक अच्छी चीज़ों को आकर्षित करते हैं। आपके पास जो कुछ भी है उस पर ध्यान केंद्रित करें, चाहे वह बड़ा हो या छोटा, और इसके लिए आभारी रहें, क्योंकि आपके पास जो कुछ भी है उसकी सराहना नहीं करते हैं तो आपके जीवन में कुछ भी जोड़ना असंभव है। जब आप कृतज्ञ नहीं होते हैं तो आपके द्वारा बोले जाने वाले विचार अत्यधिक नकारात्मक होते हैं और आपको वह नहीं देंगे जो आप वास्तव में चाहते हैं। और फिर आकर्षण का नियम कृतज्ञता के इन विचारों को स्वीकार करेगा और आपको उनमें से अधिक देगा। एक विजुअलाइजेशन बोर्ड बनाएं, रुकें और उस चीज़ के बारे में सोचें जिसे आप हासिल करना चाहते हैं। घर, कार, परिवार या बच्चे। ऐसा करने के बाद एक बड़ी शीट को अलग कर लें जहां आप अपनी ज़िंदगी के लिए हर उस चीज़ की तस्वीरें लगा सकें जिसकी आपको लालसा है। अपनी इच्छाओं का प्रतिनिधित्व करने वाले चित्रों को काटें और एक शीट पर चिपकाएं और उस स्थान पर रखें जहां आप अपने दिन की किसी बिंदु पर अपनी दृश्य सीमा पर हों। जब आप जागते हैं, जब आप घर जाते हैं या जब आप सोने जाते हैं, प्रतिदिन पैनल की झलक देखें और कल्पना करें कि जैसे आपको जीवन में यह सब पहले से ही था। अब उन चीज़ों को अपने पास रखने का भाव रखें। प्राप्त करने के बाद और प्राप्त करने के लिए आभारी महसूस करने के बाद आप छवियों को अन्य के साथ बदल सकते हैं। रहस्य और पैसा कमाने के लिए आपको धन पर ध्यान देने की ज़रूरत है। अपने जीवन में अधिक धन को आकर्षित करना असंभव है असंभव है। जब आप केवल यह सोच सकते हैं कि आपके पास पर्याप्त या जितना आप चाहते हैं उतना नहीं है। पर्याप्त धन ना होने पर ध्यान दें और आप ऐसी परिस्थितियां निर्मित कर लेंगे जिससे आपके पास धन नहीं होगा। धन की प्रचुरता के बारे में सोचना आवश्यक है और यह इसे आपके पास लाएगा। एक खाली चेक की तस्वीर प्रिंट करने की कोशिश करें। अपना नाम, राशि इसमें भरें और ऐसी जगह लगाएं जहां आप इसे हर दिन देख सकें। यह महसूस करें कि आप पहले से ही उस पैसे के मालिक हैं। उस पैसे को खर्च करने की कल्पना करें और महसूस करें कि यह कितना बढ़िया है। जान लें कि यह आपका है क्योंकि आपने इसे मांगा है और फिर आप इसे प्राप्त करेंगे। किसी व्यक्ति के पास धन ना होने का एकमात्र कारण यह है कि वह धन को अपने पास आने से रोक रहे हैं। हर नकारात्मक विचार आपके अच्छे को आप तक आने से रोकता है और इसमें पैसा भी शामिल है। आखिर पाने के लिए देना तो पड़ता ही है। देना आपके जीवन में और अधिक धन लाने के लिए एक शक्तिशाली क्रिया है, क्योंकि जब आप इसे दे रहे हैं तो यह कह रहा है, मेरे पास बहुत कुछ है। आपको आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि ग्रह पर सबसे अमीर लोग महान परोपकारी हैं। वे बहुत बड़ी रकम देते हैं और जब वे दे देते हैं तो आकर्षण के नियम के अनुसार ब्रह्मांड खुल जाता है और उन्हें बहुत बड़ी मात्रा में वापस लौटा देता है, कई गुना करके। यदि आप सोच रहे हैं, मेरे पास देने के लिए पर्याप्त धन नहीं है, तो यही समस्या है। अब आप समझ गए होंगे कि आपके पास पर्याप्त पैसा क्यों नहीं है। जब आपको लगता है कि आपके पास देने के लिए पर्याप्त नहीं है तो देना शुरू करें। जब आप साझा करने का विश्वास प्रदर्शित करते हैं तो आकर्षण का नियम आपको देने के लिए और अधिक देगा। The Secret and the World की मदर टेरेसा ने कहा है, मैं युद्ध के खिलाफ किसी रैली में कभी नहीं जाऊंगी। यदि आप शांति के लिए रैली करते हैं तभी आप मुझे आमंत्रित कर सकते हैं।
यदि आप नकारात्मक चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करते हैं तो आप दुनिया की मदद नहीं कर सकते। जब आप नकारात्मकता पर ध्यान केंद्रित करते हैं तो इसे मजबूत करने के अलावा आप अभी भी इसे अपने जीवन में और अधिक लाते हैं। जब ऐसी छवियां आती हैं जिन्हें आप नापसंद करते हैं तो उनके बारे में अपनी सोच बदलें और एक नया संकेत जारी करें। सुख, शांति और समृद्धि की कल्पना करें। वांछित के लिए अपने शक्तिशाली विचारों को समर्पित करें। आप दुनिया भर में ऐसा करने में बेहद सक्षम हैं और आपके आसपास जो कुछ भी हो रहा है उसके बावजूद आप अच्छी भावनाओं का उत्सर्जन करते हैं। आप अपने जीवन पर हावी हैं और ब्रह्मांड आपके प्रत्येक आदेश का जवाब दे रहा है। आने वाली छवियों से सम्मोहित ना हो। यदि वे नहीं हैं जो आप चाहते हैं, उन पर ध्यान दें, उन्हें क्षीण करने का प्रयास करें और यदि आप कर सकते हैं तो उन्हें जाने दें। उसके बाद आप जो चाहते हैं उसके बारे में नए विचार रखें, उन्हें महसूस करें और आभारी रहें कि आपने यह किया है। ब्रह्मांड प्रचुर मात्रा में है। आपका दिमाग सभी चीज़ों की रचनात्मक शक्ति है, तो कमी कैसे हो सकती है? यह असंभव होगा। आपकी सोचने की क्षमता असीम है और ऐसा ही अभी करें। जब आपके पास यह ज्ञान होता है तो आप उस मन से सोचते हैं जो इसकी अनंत प्रकृति से अवगत है। ब्रह्मांड आकर्षण के नियम के माध्यम से सभी को सब कुछ प्रदान करता है। आप वही हैं जो वह चुनते हैं, जो आप अनुभव करना चाहते हैं। यदि हम अपने विचारों और भावनाओं की ओर मुड़ें तो हम सभी इस अनदेखे और असीमित भंडार का दोहन करने में सक्षम हैं। अपने आसपास की चीज़ों की प्रशंसा और आशीर्वाद देना भी याद रखें। जब आप प्रशंसा या आशीर्वाद देते हैं तो आप प्रेम की उच्चतम आवृत्ति पर होते हैं। स्तुति और आशीर्वाद के कार्य सभी नकारात्मकता और असहमति को अवशोषित करते हैं और आशीर्वाद और स्तुति का प्रेम आपके पास वापस आ जाएगा।
आप अपने अतीत नहीं हैं। यदि आप पीछे मुड़कर देखें तो अतीत की कठिनाइयों पर ध्यान केंद्रित करेंगे तो यह आपके लिए वर्तमान में और अधिक कठिन परिस्थितियाँ लाएगा। वह सब छोड़ दो, चाहे कुछ भी हो, इसे अपने पक्ष में करें। यदि आप अतीत में किसी से बात से आहत या आरोपित महसूस करते हैं तो यह केवल आपको चोट पहुँचा रहा है। आप ही एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जो उस जीवन का निर्माण कर सकते हैं जिसके आप हकदार हैं। जब आप जानबूझकर उस पर ध्यान केंद्रित करते हैं जो आप चाहते हैं, जब आप अच्छी भावनाओं को विकिरण करना शुरू करते हैं तो आकर्षण का नियम प्रतिक्रिया देगा। आपको बस शुरुआत करनी है और ऐसा करने से जादू खुल जाएगा। जब आप कहते हैं, मैं हूँ या मैं हूँ, आप दृष्टि का आह्वान कर रहे हैं, क्योंकि तथ्य का एक बयान है। यह जानकर क्या आपके लाभ के लिए दो सबसे शक्तिशाली शब्दों का उपयोग करना शुरू करना एक अच्छा विचार नहीं होगा। क्या मैं हूँ? कैसे के बारे में मैं सभी अच्छी चीज़ों को प्राप्त करता हूँ। मैं खुश हूँ, मैं प्रचुर मात्रा में हूँ। तुम जो चाहो वो कर सकते हो। इसलिए ऐसा करना शुरू करें और जागरूक हों कि आप कौन हैं। अपनी ज़िंदगी में से जिन भी विचारों के आगे मैं से शुरू होते हैं, उन्हें कम करने की कोशिश करें। जब आप पतले होने के बारे में चाहते हैं, तुरंत उस आवृत्ति के साथ तालमेल बिठा लें जो तब उन सभी चीज़ों की ऊर्जा को आपके लिए कंपन करती है और वे आपके जीवन में दिखाई देती हैं। चलिए इस बुक के पहले अध्याय से शुरू करते हैं। अध्याय एक, रहस्य का पता चलना। आपके जीवन में आने वाली हर चीज़ को आप अपने जीवन में आकर्षित कर रहे हैं और यह आपके द्वारा अपने मन में धारण की गई छवियों के आधार पर आपकी ओर आकर्षित होता है। यह आप सोच रहे हैं, आपके मन में जो कुछ भी चल रहा है वह आपको अपनी ओर आकर्षित कर रहा है।
चार्ल्स हैनेल, सबसे महान और सबसे अधिक दोषपूर्ण कानून जिस पर सृष्टि की पूरी व्यवस्था निर्भर करती है। प्रमुख विचार या मानसिक प्रवृत्ति एक चुंबक है और यह अपनी प्रकृति के अनुकूल परिस्थितियों को निरपवाद रूप से आकर्षित करेगा। जॉन एसराफ, आप वह बन जाते हैं जिसके बारे में आप सबसे ज़्यादा सोचते हैं, लेकिन आप जिसके बारे में सबसे ज़्यादा सोचते हैं उसे आकर्षित भी करते हैं। विचारों की एक आवृत्ति होती है। यहाँ समस्या है। अधिकांश लोग इस बारे में सोच रहे हैं कि वे क्या नहीं चाहते हैं और वे सोच रहे हैं कि यह बार-बार क्यों दिखाई देता है। यह एक नहीं चाहता महामारी है। आप एक ट्रांसमिशन टावर की तरह हैं और आप उस फ्रीक्वेंसी को अपने विचारों से प्रसारित कर रहे हैं। यदि आप अपने जीवन में कुछ भी बदलना चाहते हैं तो अपने विचारों को बदलें। बॉब प्रॉक्टर ने यह कहा है, अपने आप को बहुतायत में रहते हुए देखें और आप इसे आकर्षित करेंगे। यह हर समय हर व्यक्ति के साथ काम करता है। बॉब डॉयल, आकर्षण का नियम इस बात की परवाह नहीं करता है कि आप किसी चीज़ को अच्छा या बुरा समझते हैं या आप इसे नहीं चाहते हैं या आप इसे चाहते हैं। आप पॉज नहीं दबाते, आप स्टॉप नहीं दबाते, यह हमेशा क्रियाशील रहता है। जैसा कि आपके विचार हैं, सृजन यह हमेशा रहते हैं। उन विचारों में कुछ प्रकट होने वाला है। यह आपके भावी जीवन का निर्माण करता है। आप जिस चीज़ के बारे में सबसे ज़्यादा सोचते हैं या जिस पर सबसे ज़्यादा ध्यान देते हैं, वही आपके जीवन में दिखाई देगी। यदि आप शिकायत कर रहे हैं या ऐसा करने वाले किसी के साथ सहानुभूति रखते हैं, तो आप अपने जीवन में इसे और अधिक आकर्षित करते हैं।
आपका जीवन आपके हाथों में है, चाहे आप अभी कहीं भी हों, चाहे आपके जीवन में कुछ भी हुआ हो, आप सचेत रूप से अपने विचारों को चुनना शुरू कर सकते हैं और अपना जीवन बदल सकते हैं। निराशाजनक स्थिति जैसे कोई चीज़ नहीं होती है। आपके जीवन की हर एक परिस्थिति बदल सकती है। आप उन प्रमुख विचारों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं जिन्हें आप अपनी जागरूकता जैसे चेतन या अवचेतन में धारण कर रहे हैं। जब आप जागरूक हो जाते हैं तो आप गहरी नींद से जाग जाते हैं। आपका जीवन आपके द्वारा सोचे जाने वाले प्रमुख विचारों का दर्पण है। अपने विचारों को चुनने और अपने जीवन को बदलने के लिए अपनी स्वतंत्र इच्छा का प्रयोग करें। नकारात्मक विचारों की तुलना में सकारात्मक विचार सौ गुना अधिक शक्तिशाली होते हैं। यह चीज़ वैज्ञानिक रूप से भी सिद्ध है, लेकिन यकीन मानिए, भगवान का शुक्र है कि एक समय की देरी है कि आपके सभी विचार तुरंत सच नहीं हो जाते हैं। यह आपको पुनः मूल्यांकन करने का समय देते हैं। आप जो चाहते हैं उसके बारे में सोचने और एक नया विकल्प बनाने के लिए अच्छी तरह से सेवा प्रदान करता है। अपने दिमाग पर काबू पाने का एक तरीका यह है कि आप अपने दिमाग को शांत करना सीखें। यह चीज़ आप मेडिटेशन के द्वारा हासिल कर सकते हैं। हर महान व्यक्ति प्रतिदिन ध्यान करता है। यह विचारों का नियंत्रित करने और शरीर को पुनः जीवित करने में मदद करता है। मेडिटेशन के बारे में अगर आप अधिक जानना चाहते हैं तो इस चैनल पर द पावर ऑफ नाउ की Audiobook सुन सकते हैं। शुरुआत करने के लिए आप दिन में केवल तीन से दस मिनट पर्याप्त हैं। अपने विचारों से अवगत होने के लिए आप इरादा निर्धारित कर सकते हैं कि मैं अपने विचारों का स्वामी हूँ और इसे बार-बार कहें और इस पर तीन से दस मिनट के लिए ध्यान करें। अध्याय दो, the secret made simple.
क्या आप विश्वास करना चाहते हैं कि यह केवल आपका भाग्य है और आपके साथ कभी भी बुरी चीज़ें हो सकती हैं? क्या आप विश्वास करना चाहते हैं कि आप गलत समय पर गलत जगह पर हो सकते हैं, कि आपके परिस्थितियों पर कोई नियंत्रण नहीं है? या क्या आप यह विश्वास करना और जानना चाहते हैं कि आपका जीवन अनुभव आपके हाथ में है और केवल अच्छा ही आपके जीवन में आ सकता है, क्योंकि आप ऐसा ही सोचते हैं? आपके पास एक विकल्प है और आप जो भी चुनते हैं वह आपका जीवन अनुभव बन जाएगा। आपके अनुभव में तब तक कुछ भी नहीं आ सकता जब तक आप उसे लगातार विचारों के माध्यम से नहीं बुलाते। हम में से अधिकांश डिफ़ॉल्ट रूप से आकर्षित हो जाते हैं। हम सिर्फ यह सोचते हैं कि इस पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं है। हमारे विचार और भावनाएं ऑटो पायलट मोड पर हैं और इसलिए सब कुछ डिफ़ॉल्ट रूप से हमारे पास लाया जाता है। हमारे प्रत्येक विचार, जो कि साठ हजार प्रतिदिन आते हैं, की निगरानी करना असंभव है। हम इन सभी विचारों को नियंत्रित करने की कोशिश करने में थक जाएंगे। सौभाग्य से इसका एक आसान तरीका भी है और यह है हमारी भावनाएं। हमारी भावनाएं हमें बताती हैं कि हम क्या सोच रहे हैं। इस दुनिया में आप जो कुछ भी देखते और अनुभव करते हैं वह प्रभाव है और इसमें भावनाएं भी शामिल हैं। कारण हमेशा आपके विचार ही होते हैं। भावनाएं एक अविश्वसनीय उपहार हैं जो हमें यह बताना चाहती हैं कि हम क्या सोच रहे हैं। आपके पास अच्छी और बुरी भावनाएं हैं। अवसाद, क्रोध, आक्रोश जैसी बुरी भावनाएं भी हैं आपको जो सशक्त महसूस नहीं कराती हैं। बस अपने आप से पूछें, मैं कैसा महसूस कर रहा हूँ?
यह समझना सबसे महत्वपूर्ण है कि बुरा महसूस करना और साथ ही अच्छे विचार रखना असंभव है। यह कानून की अवहेलना होगी क्योंकि आपके विचार आपकी भावनाओं का कारण बनते हैं। उत्साह, आनंद, कृतज्ञता, प्रेम। सोचिए अगर हम हर रोज ऐसा महसूस कर सकें। जब हम अच्छी भावनाओं को जश्न मनाते हैं तो आप अधिक अच्छी भावनाओं और ऐसी चीज़ों को आकर्षित करेंगे जो आपको अच्छा महसूस कराती हैं। यदि आप अच्छा महसूस कर रहे हैं तो आप एक ऐसे भविष्य का निर्माण कर रहे हैं जो आपकी इच्छाओं के अनुरूप है। उन क्षणों को जब्त करें जब आप अच्छा महसूस कर रहे हों और उन्हें दूध पिलाएं। हमारी भावनाएं हमारे लिए एक प्रतिक्रिया तंत्र हैं कि हम सही ट्रैक पर हैं या नहीं। तो जब आप बुरा महसूस करते हैं तो यह ब्रह्मांड से एक संचार है जो आपको सोच बदलने के लिए चेतावनी देता है। अभिव्यक्ति के लिए उल्टी गिनती गिनना, चेतावनी। आप जो चाहते हैं उसमें भावना जोड़कर आप और भी अधिक शक्तिशाली आवृत्ति प्रसारित करने के लिए अपनी भावनाओं का उद्देश्यपूर्ण उपयोग कर सकते हैं। एम बी बैक विथ आप सभी के स्वस्थ, समृद्ध और महसूस करना अगर आप चाहते हैं, भले ही वह ना हो, ब्रह्मांड उसी के अनुसार प्रतिक्रिया भी देगा। आप कैसा महसूस करते हैं इसके बारे में सोचने के लिए कुछ क्षण लें। यदि आप उतना अच्छा महसूस नहीं कर रहे हैं जितना आप चाहते हैं, तो अपनी भावनाओं को अंदर महसूस करने पर ध्यान केंद्रित करें और उन्हें उद्देश्यपूर्ण तरीके से उठाएं, जैसा कि आप अपनी भावनाओं पर तीव्रता से ध्यान केंद्रित करते हैं। खुद को ऊपर उठाने के इरादे से आप उन्हें शक्तिशाली रूप से ऊपर उठा सकते हैं। एक तरीका यह है कि आप अपनी आंखें बंद कर लें। यह चीज़ वीडियो सुनने के साथ-साथ करें।
ध्यान भटकाने वाली चीज़ों को बंद कर दें। अपने अंदर की भावनाओं पर ध्यान केंद्रित करें और एक मिनट के लिए मुस्कुराएं। यह चीज़ आप अभी वीडियो पॉज करके कर सकते हैं। आपके जीवन में जो कुछ भी सोचा गया है, उसे आपकी जागरूकता में बदलाव के माध्यम से पूर्ववत किया जा सकता है। आपके पास कुछ भी बदलने की शक्ति है। जैसे जैसे आप साथ जाते हैं, आप अपना ब्रह्मांड बनाते हैं। जब आप उदास महसूस करते हैं तो क्या आप जानते हैं कि आप इसे एक पल में बदल सकते हैं? संगीत का एक सुंदर टुकड़ा चालू करें या खुद से गाना शुरू करें जो आपकी भावनाओं को बदल देगा, या कुछ सुंदर सोचें, एक बच्चे या किसी के बारे में सोचें जिसे आप वास्तव में प्यार करते हैं और उस पर ध्यान दें। वास्तव में उस विचार को अपने मन में रखें। सब कुछ ब्लॉक कर दें, लेकिन वह विचार, मैं गारंटी देता हूँ कि आप अच्छा महसूस करने लगेंगे उस विचार से। अपनी आस्तीन ऊपर करने के लिए कुछ गुप्त शिफ्टर्स की सूची बनाएं। ये ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी भावनाओं को पल भर में बदल सकती हैं। यह खूबसूरत यादें, भविष्य की घटनाएं, मज़ेदार पल, प्रकृति, एक व्यक्ति जिसे आप प्यार करते हैं, आपका पसंदीदा संगीत हो सकता है। अलग-अलग चीज़ें आपको अलग-अलग समय पर स्थानांतरित कर देंगी। इसलिए यदि कोई काम नहीं करता है तो दूसरे पर जाएं। फोकस बदलने में सिर्फ एक या दो मिनट का समय लगता है खुद को शिफ्ट करने और अपनी फ्रीक्वेंसी को शिफ्ट करने में। जानवर अद्भुत हैं क्योंकि वे आपको एक बड़ी भावनात्मक स्थिति में डाल देते हैं। यह विचार और प्रेम का संयोजन है जो आकर्षण के नियम की अप्रतिरोध्य शक्ति का निर्माण करता है। ब्रह्मांड में प्रेम की शक्ति से बड़ी कोई शक्ति नहीं है। प्रेम की भावना उच्चतम आवृत्ति है जिसे आप उत्सर्जित कर सकते हैं।
यदि आप प्रत्येक विचार को प्रेम में लपेट सकें, यदि आप प्रत्येक वस्तु और प्रत्येक व्यक्ति से प्रेम कर सकें, तो आपका जीवन रूपांतरित हो जाएगा। आप अपने विचार से दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, आप केवल आपको नुकसान पहुंचाते हैं। यदि आप प्रेम के बारे में सोचते हैं तो अंदाज़ा लगाइए कि किसे फ़ायदा होता है। आपको। इसीलिए यदि आपकी प्रमुख स्थिति प्रेम है तो आकर्षण का नियम या प्रेम का नियम सबसे शक्तिशाली बल के साथ प्रतिक्रिया करता है, क्योंकि आप उच्चतम संभव आवृत्ति पर हैं। आप जितना अधिक प्रेम महसूस करते हैं और उत्सर्जित करते हैं, उतनी ही अधिक शक्ति का आप उपयोग कर रहे हैं। वह सिद्धांत जो विचार को अपनी वस्तु के साथ सहसंबंधित करने की गतिशील शक्ति देता है और इसलिए हर प्रतिकूल मानवीय स्थिति पर काबू पाता है, वह आकर्षण का नियम है, जो प्रेम का दूसरा नाम है। यह एक शाश्वत और मौलिक सिद्धांत है जो सभी चीज़ों में, दर्शन की हर प्रणाली में, हर धर्म में और हर विज्ञान में निहित है। प्रेम के नियम से कोई दूर नहीं हो रहा है, यह महसूस हो रहा है। टी विचार को जीवन की शक्ति प्रदान करता है। भावना एक इच्छा है और इच्छा प्रेम है। प्रेम से ओतप्रोत विचार अजय हो जाते हैं। एक बार जब आप अपने विचारों और भावनाओं को समझना और वास्तव में मास्टर करना शुरू कर देते हैं, तभी आप देखते हैं कि आप अपनी वास्तविकता कैसे बना सकते हैं। वही आपकी स्वतंत्रता है, वही आपकी सारी शक्ति है। एल्बर्ट आइंस्टाइन। सबसे महत्वपूर्ण सवाल जो कोई भी इंसान खुद से पूछ सकता है, यह है कि क्या यह एक दोस्ताना ब्रह्मांड है?
अध्याय तीन, रहस्य का उपयोग कैसे करें? स्टेप वन या चरण एक, आराम से बैठ जाइए और वर्तमान काल पर एक कागज़ निकालिए और उस पर लिखिए। यह आप वीडियो के साथ साथ कर सकते हैं। मैं अब बहुत खुश और आभारी हूँ कि और फिर समझाएँ कि आप अपने जीवन को हर क्षेत्र में कैसा बनाना चाहते हैं। आप जो चाहते हैं उसके बारे में आपको स्पष्ट होना चाहिए, अन्यथा यह काम नहीं करता है। आप अपनी ज़िंदगी में जिस चीज़ के लिए भी कृतज्ञ हैं, उन चीज़ों के बारे में लिखिए। एग्जाम्पल के लिए माता पिता या कोई भी चीज़ जिसके लिए आप अपनी पूरी लाइफ में थैंक्स या कृतज्ञ हैं। पूछने की आदत डालें। यदि आप नहीं जानते कि किस रास्ते पर जाना है तो पूछें। बार बार एक ही चीज़ के लिए मत पूछो। चरण दो या स्टेप टू, विश्वास करें कि यह पहले से ही आपका है। अटूट विश्वास रखें। यह बात जान लें कि ज़रूरत पड़ने पर वे आपके पास आएंगे। उनके बारे में और ज़्यादा चिंता ना करें। उनकी कमी के बारे में मत सोचिए। आपको कार्य करना चाहिए, बोलना चाहिए और सूक्ष्म होना चाहिए, जैसे कि आप इसे अभी प्राप्त कर रहे हैं। यह विश्वास करना शुरू करें। अटूट विश्वास रखें। आपको यह जानने की आवश्यकता नहीं है कि यह कैसे होने वाला है या यह चीज़ मुझे कैसे मिलने वाली है। यदि इसमें समय लगता है तो निराश और शंकालु बिल्कुल भी ना हो। चरण तीन या स्टेप थ्री, प्राप्त करें। इसके बारे में अद्भुत महसूस करना शुरू करें। इसे अभी महसूस करें। जो कुछ तुम प्रार्थना में विश्वास से मांगोगे वह तुम्हें अवश्य मिलेगा, अगर तुम्हें उस चीज़ का विश्वास है।
आप कुछ भी नहीं से शुरू कर सकते हैं और कुछ भी नहीं और कोई रास्ता नहीं से एक रास्ता बन जाएगा। रात में कार चलाने के बारे में सोचो। हेडलाइट्स आपको केवल 100 फुट की सड़क दिखा सकती हैं और फिर भी आप 100 किलोमीटर की दूरी सुरक्षित रूप से चला सकते हैं। विश्वास में पहला कदम उठाएँ। आपको पूरे ब्रह्मांड को देखने की ज़रूरत नहीं है, बस पहला कदम उठाएँ। आपको पूरी सीढ़ी तक देखने की ज़रूरत नहीं है, बस पहला कदम उठाएँ। आपको अभी अच्छा महसूस करना चाहिए, यह महत्वपूर्ण है। यदि आप अच्छा महसूस नहीं कर रहे हैं तो आप अपनी और अच्छाई को आकर्षित नहीं कर सकते। यदि आप अपने शरीर को फिट बनाना चाहते हैं तो अपने शरीर के हर वर्ग इंच की प्रशंसा करें और उससे आशीर्वाद लें। भोजन करते समय भोजन चबाने के अनुभव का आनंद लेने पर ध्यान दें। अपने दिमाग को सिर्फ उस समय में केंद्रित करें। स्वाद महसूस करें, जो कुछ भी खाएँ उसका। वर्तमान क्षण में पूरी तरह से केंद्रित रहें। इससे खाने के फायदे सबसे अच्छे हैं। इसमें कितना समय लगता है, इस बारे में बिल्कुल मत सोचें। आकार ब्रह्मांड के लिए कुछ भी नहीं है। यह शून्य प्रयास से काम करता है। अपना दिन पहले से बनाएँ। जब आप कहते हैं कि मैं एक सुखद यात्रा करने जा रहा हूँ, तो आप इसे इस तरह व्यवस्थित करने के लिए तत्व और बलों को आगे भेज रहे हैं। हम हमेशा शिकायत करते हैं कि हमारे पास पर्याप्त समय नहीं है। चीज़ें तब इस तरह होती हैं। इससे तनाव बढ़ता है और हम समय के पीछे भागते रहते हैं। इसके बजाय जोरदार ढंग से यह घोषणा करें, मेरे पास पर्याप्त समय से अधिक है और अपना जीवन बदल लें। आप अपने भविष्य के जीवन को बनाने के लिए प्रतीक्षा अवधि को एक शक्तिशाली समय में भी बदल सकते हैं। कल्पना कीजिए कि आपके पास वह सब कुछ है जो आप चाहते हैं।
आप इसे कहीं भी, कभी भी कर सकते हैं। जीवन की प्रत्येक स्थिति को सकारात्मक में बदलें। अपने जीवन की प्रत्येक घटना को विचारों के माध्यम से पहले ही निर्धारित करने की आदत बना लें। अध्याय चार, शक्तिशाली प्रक्रियाएँ। अभी आपकी जो भी परिस्थिति है, वह केवल वर्तमान की वास्तविकता है, भविष्य की नहीं। यह मत सोचो कि यह मैं हूँ, वही तुम थे। आप अपने भाग्य के स्वामी स्वयं हैं, इस बात को पूरी तरीके से मान लीजिए। यदि आप परिस्थितियों को बदलना चाहते हैं तो पहले अपनी सोच बदलें। आप अपने भाग्य के स्वामी खुद हैं। इसके बारे में आप इंटरनेट पर आर्टिकल्स भी पढ़ सकते हैं। आपको सैकड़ों ऐसे लोगों की कहानियाँ मिलेंगी जो जिन्होंने इस बात को अपना के स्वयं को बदला है। बुद्ध, हम जो कुछ भी हैं वह हमने जो सोचा है उसका परिणाम है। यह बात महात्मा बुद्ध ने कही थी। नेविल अनुशंसा करते हैं कि दिन के अंत में सोने से पहले दिन की घटनाओं की समीक्षा करें। यदि कुछ घटनाएँ उम्मीदों के अनुसार नहीं थी तो उन्हें फिर से खेलना चाहिए जैसा कि वे चाहते हैं। यह कल के लिए बेहतर आवृत्ति बनाता है। कृतज्ञता। सबसे पहली बात यह है कि कृतज्ञ होने के लिए चीज़ों की एक सूची बनाना शुरू करें। आप उन सभी चीज़ों के लिए आभारी होने लगते हैं जिनके बारे में आप अच्छा महसूस करते हैं। कृतज्ञता आपके पूरे मन को ब्रह्मांड की रचनात्मक ऊर्जाओं के साथ घनिष्ठ सामंजस्य में लाती है। कृतज्ञता बहुत ज़रूरी है। यह बिल्कुल आपके जीवन में और अधिक लाने का एक बहुत अच्छा तरीका है। जब कोई उसके द्वारा की जाने वाली चीज़ों की सराहना करता है तो वह और अधिक करना चाहता है। यह हमेशा प्रशंसा के बारे में है। यह हमेशा समर्थन को आकर्षित करता है। हम जो कुछ भी सोचते हैं और जिसके बारे में धन्यवाद देते हैं, उसे पूरा करते हैं।
हर सुबह मैं उठता हूँ और धन्यवाद कहता हूँ और फिर मैं भावनाओं के साथ जो आभारी हूँ उसके माध्यम से चलना शुरू कर देता हूँ। मैं बिस्तर में तब तक नहीं उठता जब तक कि मुझे नए दिन के लिए आभार की भावना महसूस ना हो और मैं अपने जीवन में इसके लिए आभारी हूँ। फिर बाथरूम की ओर प्रत्येक कदम के साथ और स्नान के दौरान मैं धन्यवाद कहता हूँ। इस तरह मैंने इसे कम से कम सौ बार कहा होगा। सभी महान शिक्षकों ने कृतज्ञता पर सर्वाधिक बल दिया है। यह बाकी सब चीज़ों से ऊपर है। जब आप कृतज्ञ महसूस करते हैं तो आपको कृतज्ञ होने के लिए और चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि कपड़े, शरीर, उपकरण जैसी चीज़ों के लिए भी आभारी होने के बारे में सोचें। आप अपने शरीर के लिए आभारी हो सकते हैं। आप अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप तक के लिए आभारी हो सकते हैं। उनके लिए पहले से आभारी महसूस करें। विजुअलाइजेशन यह शक्तिशाली भावनाओं का कारण बनता है। हमेशा अंतिम परिणाम पर ध्यान केंद्रित करें। यह भावना ही है जो वास्तव में आकर्षण पैदा करती है, केवल तस्वीर या विचार नहीं। डायनेमिक विजुअलाइजेशन और स्टैटिक विजुअलाइजेशन की तुलना में कहीं अधिक शक्तिशाली है। विजन बोर्ड बहुत उपयोगी हो सकता है ऐसी चीज़ों के लिए। धन का रहस्य। जब आपके पास एक प्रेरित विचार होता है तो आपको उस पर महसूस और भरोसा करना होता है और उस पर अमल करना होता है। धन को आकर्षित करने के लिए आपको उसे अपने पास लाने के लिए धन की प्रचुरता पर ध्यान देना चाहिए। प्रत्येक नकारात्मक विचार, भावना आपके अच्छे को आप तक आने से रोक रही है।
जीवन में आप जो कुछ भी चाहते हैं, उसका शॉर्टकट यही है कि आप अभी बने रहें और खुश रहें। समृद्धि पर ध्यान दें। ज़रूरी नहीं है कि पैसा आपके पास केवल नौकरी से ही आए। जब आपके पास भुगतान करने के लिए बहुत सारे बिल हों तो यह कल्पना करें कि आपके पास भुगतान करने के लिए पर्याप्त बिल हैं। यदि आप कुछ महंगा चाहते हैं तो घोषणा करें कि आप इसे वहन कर सकते हैं। आध्यात्मिक पदार्थ जिसमें से सभी दृश्यमान धन आते हैं, कभी भी समाप्त नहीं होते हैं। यह हर समय आपके साथ है और इसमें आपके विश्वास और इस पर आपकी मांगों का जवाब देता है। पुरानी सोच को बदलें। आपको पैसे के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी। द्वारा पैसा आसानी से और बार-बार आता है। यह कुछ समय के लिए झूठ लग सकता है, लेकिन इसके साथ बने रहें। धन एक मानसिकता है। यह आप कैसे सोचते हैं, बस इसके बारे में है। अच्छी खबर यह है कि जिस क्षण आप यह तय करते हैं कि आप जो जानते हैं वह उससे अधिक महत्वपूर्ण है जो आपको विश्वास करना सिखाया गया है, आप बहुतायत की खोज में गियर बदल चुके होंगे। सफलता भीतर से आती है, बाहर से नहीं। राल्फ वाल्डो इमर्सन पैसे के बारे में अच्छा महसूस करते हैं। जो अमीर हैं उनके बारे में अच्छा महसूस करते हैं। उनसे ईर्ष्या करने के बजाय उनकी सराहना करने की आदत डालें। घोषणा करें कि आप पैसे से प्यार करते हैं और पैसा भी बदले में आपसे प्यार करेगा। पैसा पाने के लिए पैसे दें, खुशी के साथ पैसा दें और यह कई गुना होकर आपके पास वापस आता है। बलिदान मत करो, यह अच्छा नहीं लगता। कुछ लोग अमीर होते हैं लेकिन खुश नहीं होते। कुछ आध्यात्मिक हैं लेकिन गरीब हैं। जीवन का मतलब सभी क्षेत्रों में प्रचुर मात्रा में होना है। आप जो कुछ भी चाहते हैं वह अंदर का काम है।
बाहरी दुनिया प्रभावों की दुनिया है। यह सिर्फ विचारों का ही परिणाम है। खुशी पर अपने विचार और आवृत्ति को सेट करें। अपने भीतर की खुशी की भावनाओं को बिखेरें और ब्रह्मांड में अपनी पूरी ताकत से इसे प्रसारित करें और आप पृथ्वी पर सच्चे स्वर्ग का अनुभव करेंगे। अध्याय पाँच, संबंधों का रहस्य। इससे पहले कि आप दूसरों को समझें, आपको पहले खुद को समझने की ज़रूरत है। लीसा निकोल्स, यदि आप अपनी खुद की कंपनी का आनंद नहीं लेते हैं तो आप किसी और से अपनी कंपनी का आनंद लेने की उम्मीद कैसे कर सकते हैं? क्या आप अपने आप से वैसा ही व्यवहार करते हैं जैसा आप चाहते हैं कि दूसरे लोग आपके साथ व्यवहार करें? यदि आप चाहते हैं कि दूसरे आपसे प्यार करें तो आपको पहले खुद से प्यार करना होगा और फिर दूसरे भी आपसे प्यार करेंगे। आप में सकारात्मकता की तलाश करें और आप वही अधिक देखेंगे। अपने बारे में कुछ अच्छा सोचने के साथ आप शुरुआत कर सकते हैं। रिश्तों में हम दूसरे लोगों के बारे में शिकायत करने के आदी हो चुके हैं, लेकिन रिश्तों को वास्तव में काम करने के लिए हमें इस बात पर ध्यान देने की ज़रूरत है कि हम दूसरे व्यक्ति के बारे में क्या सराहना करते हैं। फिर आप उसी को और अधिक पाते हैं। भले ही आपके संबंध खराब हों, फिर भी आप इसे बदल सकते हैं। कागज़ का एक टुकड़ा निकालें, अगर आपने इसे पहले से नहीं निकाला है पिछला अध्याय सुन के तो, और अगले तीस दिनों के लिए बैठें और उन सभी चीज़ों के बारे में लिखें जिनकी आप दूसरे व्यक्ति के बारे में सराहना करते हैं। उन सभी कारणों के बारे में सोचें जिनसे आप उन्हें प्यार करते हैं। आपके आनंद के प्रभारी एकमात्र व्यक्ति आप खुद हैं। दूसरे केवल आपकी खुशी में शामिल हो सकते हैं।
सब कुछ प्यार करो, हर कोई जो आप जिसे कर सकते हैं। केवल उन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करें जिनसे आप प्यार करते हैं और आप अनुभव करेंगे कि प्यार आपके पास कई गुना बढ़कर वापस आ रहा है। ब्रह्मांड आपके लिए सब कुछ कर रहा है और हर अच्छे व्यक्ति को आपके पास ले जा रहा है। अध्याय छः, स्वास्थ्य का रहस्य। हमारा शरीर वास्तव में हमारे विचारों का उत्पाद है। आप रोगी को बताते हैं कि यह उतना ही प्रभावी है और क्या होता है। प्लेसीबो का कभी-कभी एक ही प्रभाव होता है। अगर आप प्लेसीबो इफ़ेक्ट के बारे में नहीं जानते तो आप इसके बारे में ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि अधिक प्रभाव नहीं होता है तो उस दवा की तुलना में जिसे उस प्रभाव के लिए डिज़ाइन किया जाना चाहिए। हीलिंग कलाओं में मन सबसे बड़ा कारक है, कभी-कभी दवा से भी अधिक। मन के माध्यम से ही चिकित्सा के साथ सामंजस्यपूर्ण ढंग से काम कर सकती है। संपूर्ण स्वास्थ्य के बारे में सोचना एक ऐसी चीज़ है जिसे कोई भी व्यक्ति अपने भीतर निजी तौर पर कर सकता है, चाहे उसके आसपास कुछ भी हो रहा हो। सारा तनाव एक नकारात्मक विचार से शुरू होता है। आप इसे एक छोटे से सकारात्मक विचार और फिर दूसरे के साथ बदल सकते हैं। हमारा शरीर विज्ञान हमें प्रतिक्रिया देने के लिए बीमारी पैदा करता है, हमें यह बताने के लिए कि हमारे पास असंतुलित दृष्टिकोण है या हम प्यार और आभारी नहीं हैं। तो शरीर के संकेत और लक्षण कुछ भयानक नहीं हैं। प्रेम और कृतज्ञता हमारे जीवन में सभी नकारात्मकता को विसर्जित कर देगी, चाहे वह किसी भी रूप में क्यों ना हो। यह चमत्कार कर सकता है और किसी भी बीमारी को दूर कर सकता है।
स्तन कैंसर या ब्रेस्ट कैंसर से पीड़ित एक व्यक्ति ने प्रत्येक दिन मेरे उपचार के लिए धन्यवाद कहकर तीन महीने में खुद को ठीक कर लिया है। उसे विश्वास था कि वह ठीक हो गई है। वह एक अन्य व्यक्ति से प्रेरित थी जिसने एक लाइलाज बीमारी का सामना करने पर वही किया और जीने के लिए केवल कुछ महीने दिए। हम सभी एक अंतर्निहित बुनियादी कार्यक्रम के साथ आते हैं। इसे हम सेल्फ हीलिंग भी कहते हैं। हमारा इम्यून सिस्टम खुद को ठीक करने के लिए बना है। पूर्णता के विचार सोचें। जिस शरीर में सामंजस्यपूर्ण विचार हैं, उसमें बीमारी मौजूद नहीं हो सकती। अगर आपको कोई बीमारी है और आप उस पर ध्यान दे रहे हैं, उसके बारे में बात कर रहे हैं, तो आप बीमारी को मजबूत कर रहे हैं। अपने आप को बिल्कुल स्वस्थ शरीर में देखें। डॉक्टरों को बीमारी की देखभाल करने दें। जब बातचीत बीमारी के बारे में हो तो उसे अच्छी बातों में बदल दें। कहो कि तुम अच्छा महसूस करते हो। सुखद विचार सोचना शुरू करें और खुश रहना शुरू करें। जब तक आप कर सकते हैं, खुश महसूस करें का बटन दबाएं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके आसपास क्या हो रहा है। बुढ़ापा एक सीमित सोच है। लाइलाज का अर्थ है भीतर से ठीक होने योग्य। एक विमान दुर्घटना में बच गया और उसे बताया गया कि वह जीवन भर सब्जी ही रहेगा, अपने आप सांस नहीं ले पाएगा। वह बार-बार अपने आप को गहरी सांस लेने के लिए कह रहा था और क्रिसमस पर घर वापस जाने का वायदा किया और उसने यह किया। अध्याय सात, दुनिया का रहस्य। हम हर उस चीज से लड़ने की प्रवृत्ति रखते हैं जो हम नहीं चाहते हैं, जो वास्तव में लड़ाई को और अधिक पैदा करती है। हम पांच चीजों पर ध्यान केंद्रित करके दुनिया की मदद नहीं कर सकते।
कार्ल जंग ने यह कहा है, आप जिसका विरोध करते हैं वह बना रहता है। और मदर टेरेसा ने इससे मिलती जुलती बात कही है, मैं कभी भी युद्ध विरोधी रैली में शामिल नहीं होऊँगी। यदि आप शांति रैली करते हैं तो ही मुझे आमंत्रित करें विश्व की स्थिति के लिए। आप शक्तिहीन नहीं हैं। हर किसी के आनंद में रहने, भोजन की प्रचुरता पर ध्यान दें। जहां आपका ध्यान जाता है वहां ऊर्जा प्रवाहित होती है। जब अंदर की आवाज़ और दृष्टि बाहर की राय से अधिक गहरा, स्पष्ट और जोरदार हो जाती है तो आपने जीवन में महारत हासिल कर ली है। दुनिया या लोगों को बदलना आपका काम नहीं है और ना ही आपके आसपास के एनवायरनमेंट और लोगों को बदलना। यह आपका काम है कि आप ब्रह्मांड के अंदर प्रवाह के साथ चलें और मौजूद दुनिया के अंदर इसका जश्न मनाएं। एक झूठ है जो इंसानियत के दिमाग में एक वायरस की तरह काम करता है और वह झूठ है, चारों ओर जाने के लिए पर्याप्त नहीं है। कमी है और सीमा है, इसलिए लोग डरे हुए हैं, लालची हैं, कंजूस हैं। अभाव उनका अनुभव बन जाता है। सच तो यह है कि चारों ओर जाने के लिए हम पर्याप्त हैं, पर्याप्त से अधिक रचनात्मक विचार जैसे कि शक्ति, प्रेम और आनंद है। यह सब एक मन के माध्यम से आना शुरू होता है जो अपनी अनंत शक्ति से अवगत है। कभी महान शिक्षक ने बताया है कि जीवन प्रचुर मात्रा में है। इस कानून का सार यह है कि आपको बहुतायत में सोचना, महसूस करना, देखना और विश्वास करना चाहिए। सभी के लिए पर्याप्त है। यदि आप इस पर विश्वास करते हैं, इसे देखें, इससे कार्य करें, यह आपके लिए प्रकट होगा। यह सच है, ब्रह्मांड सबको सब कुछ प्रदान करता है, इसमें कोई पक्षपात नहीं है। लीसा निकोल्स अपने आसपास की सुंदर और अद्भुत चीज़ों को पहचानें और उन्हें आशीर्वाद दें और उनकी प्रशंसा करें, और दूसरी तरफ जो चीज़ें वर्तमान में उस तरीके से काम नहीं कर रही हैं जिस तरीके से आप चाहते हैं कि वे काम करें। अपनी पूरी ऊर्जा गलती करने और शिकायत करने में खर्च ना करें। आप जो कुछ भी चाहते हैं उसे गले लगा लें ताकि आप इसे और अधिक प्राप्त कर सकें। जब आप स्तुति या आशीर्वाद दे रहे होते हैं तो आप प्रेम की उच्चतम आवृत्ति पर होते हैं। इससे सारी नकारात्मकता खत्म हो जाती है। इसलिए अपने शत्रुओं की स्तुति करो और उन्हें आशीर्वाद दो। यह रहस्य का बड़ा हिस्सा है कि सशक्त करें और दूसरों के साथ साझा करें। अध्याय आठ, आपके लिए रहस्य। हर संभावना पहले से ही मौजूद है। आपको खोज या आविष्कार करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सर्वोच्च मन उस पर संभावना को धारण करता है। आपको बस इतना करना है कि अपना ध्यान अंतिम परिणाम पर रखें और आवश्यकता को भरने की कल्पना करें और आप इसे अस्तित्व में बुलाएंगे। ईश्वरीय मन ही एकमात्र वास्तविकता है। ब्रह्मांड में सब कुछ जुड़ा हुआ है, इंटरकनेक्टेड है एक दूसरे से। यह सिर्फ एक ऊर्जा क्षेत्र है। प्रतियोगिता अलगाव का एक उदाहरण है। यह मानसिकता की कमी से आता है। जब आप प्रतिस्पर्धा करते हैं तो आप कभी नहीं जीत सकते, भले ही आपको लगता है कि आप जीत गए हैं। आकर्षण के नियम से आप अपने जीवन के हर एक पहलू में आपसे प्रतिस्पर्धा करने के लिए अधिक लोगों और परिस्थितियों को आकर्षित करेंगे और अंत में आप हार जाएंगे। हम सब एक ही हैं और इसलिए जब आप प्रतिस्पर्धा करते हैं तो आपसे प्रतिस्पर्धा अपने आप से करें। प्रतिस्पर्धा को अपने दिमाग से निकाल दें और एक रचनात्मक दिमाग बने। किसी से कंपटीशन करने का कोई फ़ायदा नहीं है। केवल अपने सपनों और विज़न पर ध्यान लगाएं। यह लोग नहीं हैं जो आपको वह चीज़ें दे रहे हैं जो आप चाहते हैं।
यदि आप इस विश्वास को धारण करते हैं तो आपको अभाव का अनुभव होगा, क्योंकि आप बाहरी दुनिया और लोगों को आपूर्ति के रूप में देख रहे हैं। सच्ची आपूर्ति ब्रह्मांड, सर्वोच्च मन, ईश्वर है। आप परमेश्वर हैं जो मानव रूप में प्रकट हुए हैं, पूर्णता के लिए बनाए गए हैं। सारी शक्ति भीतर से है और इसलिए हमारे नियंत्रण में है। आप जो है उनमें से निन्यानवे प्रतिशत अदृश्य और अछूत है। आप अपने भाग्य के निर्माता हैं। अपने भीतर सद्भाव और खुशी की भावना पैदा करना शुरू करें। पुष्टि मुझे हर अच्छी चीज से मिल रही है। मैं खुश हूँ, मैं प्रचुर हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं प्यार कर रहा हूँ, मैं समय का पाबंद हूँ, मैं एक शाश्वत युवा हूँ, मैं हर एक दिन ऊर्जा से भर जाता हूँ। चार्ल्स हेल मास्टर की सिस्टम पुष्टि। मैं संपूर्ण, परिपूर्ण, मजबूत, शक्तिशाली, प्रेमपूर्ण, सामंजस्यपूर्ण और खुश हूँ। हेनरी फोर्ड ने यह कहा है कि चाहे आप सोचें कि आप कर सकते हैं या नहीं, दोनों ही तरीके से आप सही हैं। अपने विचारों से अवगत रहें। अब मैं क्या सोच रहा हूँ, मैं अब क्या महसूस कर रहा हूँ। जिस क्षण आप यह प्रश्न पूछते हैं, आप सचेत हो जाते हैं, क्योंकि अपने मन को वर्तमान क्षण में वापस ला दिया गया है। इस दिन में सैकड़ों बार करें। यदि आप याद रखना चाहते हैं, इसे अपने जीवन का थीम सॉन्ग बना दें और जैसे ही आप रहस्य से अवगत होंगे, आपके सभी प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। यदि आप जीवन में किसी चीज़ पर उत्तर या मार्गदर्शन की तलाश कर रहे हैं तो प्रश्न पूछें, विश्वास करें कि आप प्राप्त करेंगे और फिर इस पुस्तक को यादृच्छिक रूप से खोलें।
ठीक उसी स्थान पर जहाँ पन्ने खुलेंगे, वही मार्गदर्शन और उत्तर होगा जिसकी आप तलाश कर रहे हैं। सच्चाई यह है कि ब्रह्मांड आपके पूरे जीवन में हमेशा आपके साथ रहा है, लेकिन जब तक आप जागरूक नहीं होंगे, तब तक आप उत्तर प्राप्त नहीं कर सकते। अपने आसपास की हर चीज़ से अवगत रहें, क्योंकि आपको दिन के हर पल में आपके सवालों के जवाब मिल रहे हैं। जिन माध्यमों से उत्तर आ सकते हैं, वे असीमित हैं। एक क्षण लें और शांत बैठे हैं। अपने अंदर जीवन की उपस्थिति को महसूस करने पर ध्यान दें। जैसे ही आप भीतर की उपस्थिति पर ध्यान केंद्रित करते हैं, यह स्वयं को आपके सामने प्रकट करना शुरू कर देगी। यह शुद्ध प्रेम और आनंद की अनुभूति है और यह पूर्णता है। वह उपस्थिति ही वास्तविक आप हैं। जैसा कि आप उस उपस्थिति पर ध्यान केंद्रित करते हैं, जैसा कि आप महसूस करते हैं, प्यार करते हैं और उस उपस्थिति की प्रशंसा करते हैं, आप अपने आप को पूरी तरह से प्यार करेंगे। संभवतः आपके जीवन में पहली बार जैसा कि आप ऐसा करते हैं, आपके जीवन में प्रकट हुई सभी खामियाँ विलीन हो जाएँगी, क्योंकि इस उपस्थिति के प्रकाश में खामियाँ मौजूद हो ही नहीं सकती। अध्याय नौ, जीवन का रहस्य। तो आपका उद्देश्य वही है जो आप कहते हैं। आपका मिशन वह मिशन है जो आप खुद को देते हैं। आपका जीवन वैसा ही होगा जैसा आप इसे बनाते हैं, और कोई भी इसके बारे में फैसला नहीं करेगा, अभी या कभी भी। अतीत से सब कुछ मिटा दें जो आपकी सेवा नहीं करता है, और आभारी रहें कि यह आपको अब इस जगह और एक नई शुरुआत के लिए लाया है। आपके पास एक साफ स्लेट है और आप यहीं से शुरू कर सकते हैं। याद रखिए जो हमने पिछले अध्याय में कहा था कि आप अपने जीवन के निर्माता स्वयं हैं।
अपना आनंद ढूंढें और इसे जिएँ। जब मैं वास्तव में समझ गया कि मेरा प्राथमिक उद्देश्य आनंद को महसूस करना और अनुभव करना है, तब मैंने केवल उन्हीं चीज़ों को करना शुरू किया जो मुझे खुशी देती हैं। मेरे पास एक कहावत है, अगर यह मज़ेदार नहीं है तो इसे ना करें। खुशी, प्यार, स्वतंत्रता, हँसी, यह वही है। आपको जो भी महसूस हो वह करें। उन चीज़ों को करें जिनसे आप प्यार करते हैं और आपको खुशी मिलती है। याद रखिए कि आपके पास केवल यही एक ज़िंदगी है। यदि आप नहीं जानते कि आपको किस चीज़ से खुशी मिलती है तो खुद से सवाल पूछें कि मेरा आनंद क्या है, और जैसा कि आप पाते हैं कि यह अपने आप को इसके लिए प्रतिबद्ध कर देता है। आनंद के लिए आकर्षण का नियम आपके जीवन में आनंदपूर्ण चीज़ों, लोगों, परिस्थितियों, घटनाओं और अवसरों का हिमस्खलन है। जैक कैनफील्ड तो आंतरिक खुशी वास्तव में सफलता का ईंधन है। अब खुश रहो, अब अच्छा महसूस करो, आपको बस इतना ही करना है। पसंद की स्वतंत्रता आपकी है। जब आप अपने आनंद का अनुसरण करते हैं तो आप आनंद के निरंतर स्थान में रहते हैं। आप अपने आप को ब्रह्मांड की प्रचुरता के लिए खोलते हैं। आप अपने जीवन को उन लोगों के साथ साझा करने के लिए उत्साहित हैं जिन्हें आप प्यार करते हैं, और आपका उत्साह, आपका जुनून, आपका आनंद संक्रामक हो जाता है। आप खुश होने के हकदार हैं। आपके जीवन का एक उद्देश्य है। कोई तुम्हारा नृत्य नहीं कर सकता, तुम्हारा गीत नहीं गा सकता, तुम्हारी कहानी कोई और नहीं लिख सकता। आप कौन हैं, आप क्या करते हैं, अभी से शुरू होता है। मेरा मानना है कि आप महान हैं, आप में कुछ शानदार है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके जीवन में आपके साथ अभी तक क्या हुआ है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने युवा या बूढ़े हैं। जिस क्षण आप ठीक से सोचना शुरू करते हैं, यह कुछ ऐसा है जो आपके भीतर है। यह शक्ति जो आपके भीतर दुनिया से बड़ी है, यह उभरने लगेगी।
यह आपके जीवन को संभाल लेगा, यह तुम्हें खिलाएगा, यह आपको कपड़े पहनाएगा, यह आपका मार्गदर्शन करेगा, आपकी रक्षा करेगा, आपको निर्देशित करेगा, आपके अस्तित्व को बनाए रखेगा। अब मैं निश्चित रूप से यही जानता हूँ। धन्यवाद।